तो जब हम पढ़ाई करते हैं, तो कुछ चीज़ें कॉमन रहती हैं, चाहे आप रेलवी की एक्जाम दे रहे हों, चाहे आप गेट की एक्जाम दे रहे हों, चाहे आप SSB का फॉर्म हर रहे हों, UPSC का, तो कुछ चीज़ें ना अनिशन कॉमन रहती हैं, तो जो कॉमन बातशीद करें गया, the first P is about productivity, कि कितना हम time अपनी पढ़ाई को दे रहे हैं, और उससे हम कितना output ले पारे हैं, है न, कई बार ऐसा होता है, कि हम 10 से 12 मतलब है न, बिल्कुल गिन करके बैटे हैं, सुबह से इतना time लगा रहे हैं, पर फिर भी अगर हम end पे देखते हैं, तो हम उतने test solve नहीं कर पाते हैं, क्या आपके साथ ऐसा हुआ है, तो ये चीज का problem है, मेरी साथ भी होना था, ऐसा ही, ये productivity की problem है, time हम उतना लगा रहे हैं, पर उतना result नहीं मिल पा रहे हैं, तो उसके लिए तो एक चीज ये कि मैंने, कि जितने भी distraction हमारे environment में होते हैं, जैसे क हमारा phone सबसे बढ़ा है, उन चीजों को थोड़ा सा मैंने कम किया, उसके अलावा और भी जितनी चीजों में हम involved रहते हैं इंटरनेट पर, पढ़ाई के अलावा, उनको मैंने थोड़ा सा limit करने की कोशिश की, और दूसरी चीज, कही न कहीं अपने आपको एक थोड़ा सा time इंटरने की कोशिश नहीं है, हमारा हर दिन अलग होता है, कभी किसी दिन पढ़ने का मन करता है, कभी किसी दिन पढ़ने का मन नहीं करता है, लेकिन फिर भी हमको at least five to six hours मैं कहूंगी, अगर आप किसी भी exam को तेयारी रहे हैं, तो कोई भी exam जो है, वो five to six hours आपको रोज मत उसना दिन जो है दूसरा, वो आप प्लान कर लेजिए, क्योंकि हर दिन नया होता है, अगर एक दिन आप टाइम टेबल बना दिया, यहां से हाई करूंगा और एक वीक आप सोचो कि follow हो जाए, तो मुझसे वो follow नहीं हो पाता था, तो मैं यह करती थी कि सोने के पहले, आप अपने आपको पहचान कर अपनी स्टाटिजी खुद बनाएगे, मुझसे advice कीजे, लेकिन आप वही कीजे, जो आपको लगता है कि आपके strength और आपके weakness के हिसाब से काम आएगे, लेकिन फिर भी कहूंगे कि थोड़ा अपने आपको बांधो, थोड़ा discipline में रहो, तो उस तरीके का attitude, एक fire, वो passion अपने आप में आपको जगाना पड़ेगा, that passion will drive you and that passion will take you places. तो चार नाइनी है कि डर मुझे भी लगता था फासला देखकर, पर मैं पढ़ता गया रास्ता देखकर, खुद बखुद मेरे नजदीक आती गई, मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर, तो आप अपना हौसला बुलन कीजिए, बड़ा सपना देखे, बड़ा सपना देखने से डरिये मत, लेकिन जितना बड़ा आपने सपना देखा है, उतनी ही बड़ी महनत करेंगे, तो आप यहां आएंगे और फिर मुझे जरूर गुलाएंगे, है ना, चलिए, थाइंक्य समय हौसला अपनना है, से मुझे ऑनलए हौसला आपना है, भी मत, ने जरूरार बड़ा स्पीजास है, अकिक अपना फेंग, का श多ht देखाएंगे, जापना हौसला अथ पर आपना है, बड़ा ditesा है